हम लोगों ने लास्ट क्लास में revaluation account, partners capital account, ये सारी चीज़ें देख ली थी। तो आज हम फुल फ्लेज क्वेश्चन जो हैं वो बनाने वाले हैं। तो कंप्लीट क्वेश्चन बनाएंगे हम लोग, जहाँ पे रीवैल्यूएशन अकाउंट भी होगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट भी होगा और बैलेंस शीट भी होगा, सारी चीज़ें कवर होंगी। तो आप लोग क्लास आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे, नंबरिंग वाइज है thirty one question, thirty one question पे आ जाओ सब लोग। पेज नंबर बता देता हूँ आपको, पेज नंबर है six point five eight. Thirty one question page number है six point five eight. Thirty one question पे आ जाओ, रीड करो क्लास क्वेश्चन और शुरू करते हैं क्वेश्चन को, ठीक है। थर्टी वन क्वेश्चन है, उसको स्टार्ट करते हैं। लिखा है कनिका, दिशा और कबीर, ये तीन पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है two by five, two by five, one by five, two plus two plus, uh, sorry four है, two by four, one by four, one by four, और ये उनकी पूरी बैलेंस शीट दे रखी है। कनिका जो है वो रिटायर हो जाती है फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2016 को, यानी कि एक अप्रैल 2016 को कनिका रिटायर हो जाती है। और अगर वो रिटायर होती है तो क्लास कुछ एडजस्टमेंट्स हैं जिन पे सबकी सहमति हुई है। सबसे पहला पॉइंट क्या लिखा है, goodwill of the firm valued two year purchase of the average profit of three completed years. जो गुडविल है ना वो टू ईयर परचेज है, यानी कि मल्टीप्लाई किससे करोगे क्लास, टू से, और एवरेज प्रॉफिट लेना है कितने साल का, तीन साल का, जो आपको दे रखा होगा। यह है पहले साल का प्रॉफिट, यह है दूसरे साल का प्रॉफिट, तीसरे साल का प्रॉफिट अगर आपको नहीं दिया है तो तीसरे साल का प्रॉफिट क्लास आपको बैलेंस शीट से मिल जाएगा। और अगर ये बैलेंस शीट में असेट साइड है तो बच्चों ये प्रॉफिट नहीं है, लॉस है। मैं आपको बार-बार बताता हूँ कि अगर यहाँ पे पी एंड एल है तो वो प्रॉफिट है, यहाँ पर अगर पी एंड एल है तो वो लॉस है। ये होता है डेबिट बैलेंस और ये होता है क्रेडिट बैलेंस, ये होता है लायबिलिटी साइड और असेट में होता है डेबिट साइड, यानी कि क्लास असेट साइड। तो अगर इधर कोई पी एंड एल लिखा हुआ है, देखो अगर ये लिखा हुआ है यहाँ पे P and L profit and loss account, तो ये डेबिट बैलेंस है और ये लॉस है। तो पहले साल का प्रॉफिट दिया हुआ है, दूसरे साल का दिया हुआ है, तीसरे साल का जो है क्लास वो क्या है आपका लॉस है। क्लियर है यहाँ तक?
तो हम इससे गुडविल की कैलकुलेशन कर लेंगे। अगला पॉइंट लिखा हुआ है fix asset were to be increase to rupees three lakh. Fix asset जो है क्लास पहले दो चालीस के थे, अब तीन लाख के हो गए, मतलब साठ हजार से फिक्स असेट इंक्रीज हो गई। Stock was valued at one twenty percent, stock जो है वो एक सौ बीस परसेंट पे वैल्यूएशन हुई है, यानी स्टॉक जो है वो ट्वेंटी परसेंट क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। और आगे लिखा है कि कनिका को जो भी अमाउंट है उसके लोन में हम ट्रांसफर कर देंगे, यानी कि जो पार्टनर जो क्लास छोड़ के जा रही है, जो पार्टनर क्लास बिजनेस को छोड़ कर जा रही है, उसका सारा बैलेंस जो है हम उसके लोन में ट्रांसफर कर देंगे। तो आपको बनाना क्या है क्लास, रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है, कैपिटल अकाउंट बनाना है, बैलेंस शीट। 2017 के कंपार्टमेंट के पेपर में क्लास ये क्वेश्चन पूछा गया, तो इस बार इसका वेटेज जो है आठ नंबर का क्वेश्चन बनता है ये क्लास, तो एट मार्क्स आपको मेहनत करनी है एट मार्क्स के लिए। ओके, तो चलो सॉल्यूशन इसका हम लोग शुरू कर लेते हैं, ठीक है। Solution question number thirty one, solution number thirty one, ठीक है। कनिका लिखना शुरू करो क्लास, कनिका, दिशा और कबीर, तीन पार्टनर्स हैं, कनिका, दिशा, कबीर। इनकी रेशियो है two by four, one by four, one by four. Kanika जो है वो रिटायर हो गई, कनिका जो है वो रिटायर। और इस क्वेश्चन में कोई भी न्यू रेशियो गिवन नहीं है, इस क्वेश्चन में कोई भी न्यू रेशियो जो है वो गिवन नहीं है। तो अगर इस क्वेश्चन में कोई भी नई रेशियो गिवन नहीं है तो दिशा और कबीर, ये जो दो पार्टनर है दिशा और कबीर, इनका रेशियो सेम होगा जो क्लास पहले। आप देखो यहाँ पे रेशियो कितना है, वन रेशियो वन है, तो दिशा कबीर का जो रेशियो होगा वो वन रेशियो वन ही होगा। क्लियर है यहाँ तक? दिशा कबीर का जो रेशियो है वो वन रेशियो वन ही होगा। क्लियर है? Very good, one ratio one है। यही इनकी न्यू रेशियो है और यही इनकी गेनिंग रेशियो भी है, यही इनकी न्यू रेशियो है और यही इनकी गेनिंग रेशियो भी है। क्लियर है यहाँ तक? अब इसके बाद करना क्या है, हमें गुडविल का ट्रीटमेंट करना है। इसके बाद हमें गुडविल का करना है ट्रीटमेंट।
तो जो गुडविल है उसके लिए क्या लिखा है, गुडविल जो है वो तीन साल का एवरेज प्रॉफिट लेना है और मल्टीप्लाई कर देना है क्लास टू से। तीन साल का आपने लेना है क्लास एवरेज प्रॉफिट और मल्टीप्लाई कर देना है किससे, टू से। टू ईयर परचेज क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो तीन साल का एवरेज लेते हैं, बताओ क्लास तीन साल का एवरेज कितना आएगा। पहले साल का तो प्रॉफिट जो है वो आपको एक लाख दिया हुआ है, पहले साल का जो प्रॉफिट है वो आपको एक लाख दिया हुआ है। दूसरे साल का जो प्रॉफिट है वो आपको दिया हुआ है क्लास एक लाख तीस हजार। और तीसरे साल आपको क्लास प्रॉफिट नहीं दिया हुआ है, वो लॉस दिया हुआ है। तीसरे साल आपको बैलेंस शीट में प्रॉफिट नहीं दिया, वो लॉस दिया हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड का। तो अगर आप सॉल्व करो तो one lakh plus one lakh thirty thousand minus twenty thousand divide by three, तो ये सेवेंटी थाउजेंड आ गया टोटल। इंटू कर दोगे टू से तो ये आ गया वन लाख फोर्टी थाउजेंड। ये पूरे फर्म की क्लास क्या हो गई, गुडविल हो गई वन लाख फोर्टी थाउजेंड। अब कनिका का शेयर निकालोगे, कनिका का जब शेयर निकालोगे वो आएगा one lakh forty thousand into two by four. Kanika का जो शेयर है वो है one lakh forty thousand into two divide by four, जो कि बनेगा कितना, सेवेंटी थाउजेंड। क्लियर है? तो कनिका का शेयर जो आ गया वो आ गया सत्तर हजार। अब गुडविल की जो एंट्री होती है वो आपको पता है क्या होती है क्लास, रिमेनिंग टू रिटायरिंग। तो रिमेनिंग कौन है, दिशा। रिमेनिंग कौन है क्लास, दिशा। और रिटायरिंग कौन है क्लास, रिमेनिंग दिशा है और कबीर है, दोनों रिमेनिंग पार्टनर है। रिमेनिंग है दिशा और कबीर। और जो रिटायरिंग पार्टनर है वो है कनिका। रिटायरिंग पार्टनर जो है वो कौन है, कनिका। तो कनिका को गुडविल का शेयर चाहिए सत्तर हजार, जो कंट्रीब्यूट करके देंगे दिशा और कबीर इक्वली। इक्वली मतलब thirty five thousand and thirty five thousand. ये जो गेनिंग रेशियो है वो इक्वल है, तो ये आ जाएगा। देखो मेरी बात सुनो सब लोग, हर क्वेश्चन में ये गुडविल का ट्रीटमेंट हमको करना ही करना है, हर क्वेश्चन में। तो ये आपने पहले ही सीख रखा है गुडविल रिमेनिंग टू रिटायरिंग, मैंने पिछली क्लास में भी कराया था आपको। तो आपने ये ध्यान रखना है कि हर एक क्वेश्चन के अंदर हमें गुडविल की ये ट्रीटमेंट हर एक क्वेश्चन में करना है, रिमेनिंग टू रिटायरिंग। तो सबसे पहला स्टेप क्या करेंगे हम, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, पूरे फर्म की जो गुडविल है, पूरे फर्म की जो गुडविल है उसकी हेल्प से हम उस पार्टनर की गुडविल निकालेंगे जो छोड़कर जा रहा है, और एंट्री पास कर देंगे remaining to retiring in their gaining ratio. ये काम आपने हर क्वेश्चन में करना है। अब आप फॉर्मेट बना लो रीवैल्यूएशन का, चलो स्टार्ट करो रीवैल्यूएशन का, कैपिटल अकाउंट का, इन सब का फॉर्मेट बना लो। क्लियर है क्लास यहाँ तक?
Two by four twenty thousand ना बैलेंस शीट में दे रखा है लॉस आपका, ट्वेंटी थाउजेंड आपको बैलेंस शीट के अंदर दे रखा है। ओके, आप चेक करो, मैं दिखा देता हूँ क्लास आपको। ये रहा बैलेंस शीट के अंदर आपको ट्वेंटी थाउजेंड दे रखा है लॉस, ठीक है। तो इसीलिए मैंने लॉस को माइनस कर दिया ट्वेंटी थाउजेंड। क्लियर है यहाँ तक? अब हम फॉर्मेट बना लेंगे, revaluation account, capital account, balance sheet का बना लो class format. Revaluation account, capital account और बैलेंस शीट बनाओ class format. Revaluation account, revaluation account credit debit partners capital account, partners capital account, revaluation account हो गया, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हो गया। तो पार्टनर इसके अंदर कनिका, दिशा और कबीर हैं, तो particulars Kanika, Disha, Kabir, particulars Kanika, Disha, Kabir, Kanika, Disha और कबीर, कनिका, दिशा और कबीर। ये आ गया क्रेडिट, ये आ गया डेबिट। और इसके बाद हमको बनाना है balance sheet of new firm, यानी कि नए फर्म की बैलेंस शीट, उसके जाने के बाद जो बैलेंस शीट बनेगी, जो पार्टनर छोड़कर चला गया। तो यहाँ पे क्लास आएगा एसेट और यहाँ पे आएंगी लाइबिलिटीज। ओके, तो हमें हर क्वेश्चन में ये काम करना है। देखो हम आठ आठ नंबर के क्वेश्चन की तैयारी कर रहे हैं, तो प्लीज आप सब लोग ध्यान से जो मैं लिखवा रहा हूँ उस पर फोकस करो। सबसे पहले हम ओल्ड रेशियो लिखेंगे, फिर न्यू रेशियो और गेनिंग रेशियो लिखेंगे, गुडविल की हम एंट्री पास करेंगे हर क्वेश्चन में, और फिर तीनों फॉर्मेट बना लेंगे रीवैल्यूएशन कैपिटल अकाउंट। आप एक पेज में ये तीनों फॉर्मेट बना सकते हो, पांच छह लाइन का बनेगा हर एक फॉर्मेट। तो जो ये एंट्री आपने यहाँ पे पास की है, इसकी पोस्टिंग करते हैं। तो दिशा में कबीर में टू कनिका, तो आप लिखो दिशा में और कबीर में लिखो टू कनिका, टू कनिका दिशा में और कबीर में, दिशा में और कबीर में आएगा टू कनिका, और कनिका में आएगा बाई दिशा और बाई कबीर। लेजर पोस्टिंग करनी है क्लास आपने, बस क्या करनी है, लेजर पोस्टिंग। दिशा में और कबीर में टू कनिका, और कनिका के अंदर आएगा क्लास बाई दिशा, यानी कनिका को जो गुडविल का शेयर है वो दिशा देगी पैंतीस हजार रुपए और कबीर जो है वो देगा कितना क्लास, पैंतीस हजार। दिशा में कबीर में टू कनिका और कनिका में आएगा बाई दिशा और बाई कबीर। ये लेजर पोस्टिंग आपको हर क्वेश्चन में करनी ही करनी है। अब इसके बाद क्या लिखा, फिक्स असेट जो है वो तीन लाख तक बढ़ गया था, पहले दो चालीस का था, तो बाई फिक्स असेट कितने का फायदा हो गया बताओ। अगर कोई दो लाख की चीज, दो चालीस की चीज तीन लाख हो जाए तो साठ हजार का फायदा हो गया। स्टॉक बीस परसेंट से बढ़ गया है तो बाई स्टॉक, जो स्टॉक है क्लास वो एक लाख का, वो बीस परसेंट से बढ़ गया है तो बाई स्टॉक आएगा कितना, twenty thousand, by stock twenty thousand. Kanika का जो भी बैलेंस है वो सारा का सारा लोन में चला जाएगा, तो और कुछ तो है ही नहीं इस क्वेश्चन में। ये आगे एट्टी थाउजेंड, ये आगे एट्टी थाउजेंड, यहाँ पे क्लास आएगा to revaluation gain transfer to capital account of, ये जो रिवैल्यूएशन गेन है ये कैपिटल अकाउंट में चला जाएगा, कैपिटल अकाउंट ऑफ किस किस के कैपिटल अकाउंट में जाएगा क्लास, तीनों के कैपिटल अकाउंट में, कनिका, दिशा और कबीर। ठीक है, कनिका, दिशा और कबीर। तो ये अस्सी हजार को आपने बांटना है ओल्ड रेशियो में, यानी कि two by four, one by four और वन बाई फोर। तो ये आएगा फोर्टी थाउजेंड, ये आएगा ट्वेंटी थाउजेंड और ये भी कितना क्लास आएगा ट्वेंटी थाउजेंड। तो गेन जो है वो तीनों पार्टनर्स में बढ़ जाएगा, जो उनकी रेशियो है उसी रेशियो में क्लास हम क्या करेंगे, इसको बांट देंगे। क्लियर हो गई बात यहाँ तक। अब कैपिटल अकाउंट बनाते हैं। तो सबसे पहले क्लास कैपिटल अकाउंट के अंदर हम लिखेंगे opening balance by balance BD. Check करो क्लास बैलेंस शीट में इनके ओपनिंग बैलेंस दे रखा होगा। कनिका का क्लास दे रखा है दो लाख, दिशा का जो बैलेंस दिया हुआ है वो दिया हुआ है एक लाख, कबीर का जो बैलेंस दिया हुआ है वो दिया हुआ है एटी थाउजेंड। ठीक है, कबीर का जो बैलेंस दिया हुआ वो दिया है एटी थाउजेंड। अब रीवैल्यूएशन गेन जो हुआ है वो यहाँ पे ट्रांसफर कर दो बाई रीवैल्यूएशन गेन। तो कितना गेन है क्लास, इसका है चालीस हजार कनिका का फोर्टी थाउजेंड, दिशा का है ट्वेंटी थाउजेंड और कबीर का भी कितना है क्लास ट्वेंटी थाउजेंड। ओके, तो इस तरीके से हमने क्या किया, ओपनिंग बैलेंस लिख लिया, रिवैल्यूएशन गेन लिख लिया और गुडविल की एंट्री लिख ली। इस पूरे क्वेश्चन में क्लास एक चीज डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए है, चेक करो। मैंने कहा था ना क्लास कि बैलेंस शीट में सात ऐसी चीजें होती हैं जो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में बढ़ जाती हैं। तो ये जो बीस हजार का आइटम है ये पार्टनर्स के डेबिट साइड क्या हो जाएगा, ट्रांसफर हो जाएगा। तो ये बीस के बीस हजार रुपए आपने पार्टनर्स के डेबिट साइड भेज देना है। ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज जो है वो पार्टनर्स के डेबिट साइड भेज देना है। ये रहा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ये ट्वेंटी थाउजेंड जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा टू पी एंड एल। तो ये ट्वेंटी थाउजेंड जो डिस्ट्रीब्यूट होगा वो भी किस रेशियो में होगा, ओल्ड रेशियो में, टू वन वन। तो ट्वेंटी थाउजेंड को फोर से डिवाइड होगा five thousand, five into two ten thousand, five into one five thousand, five into one five thousand. Totalling कर लो, जो भी बैलेंस आएगा वो लिखेंगे टू बैलेंस सी डी, और जो छोड़ के जा रही है क्लास उसका जो बैलेंस आएगा वो आएगा कनिका लोन अकाउंट के नाम से। ध्यान रखना, जो छोड़कर जा रही है उसका जो बैलेंस आएगा कनिका लोन अकाउंट के नाम से आएगा, और बाकी का जो बैलेंस आएगा वो आएगा टू बैलेंस सीडी के नाम से। तो सबसे पहले हम लोग कनिका की टोटलिंग कर लेते हैं। कनिका का टोटलिंग कितना है, जो क्रेडिट साइड है वो टू फोर्टी है प्लस सेवेंटी थाउजेंड है, तो ये बनेगा थ्री लाख टेन थाउजेंड। तो थ्री लाख टेन में से टेन जाएगा तो उसका जो बैलेंस आएगा वो तीन लाख आएगा। ठीक है, चेक कर लेना आप। ये जो बैलेंस है टोटलिंग वो है three lakh ten thousand, three lakh ten thousand, ten जाएगा तो कनिका का जो बैलेंस है वो आएगा कितना, तीन लाख। दिशा और कबीर की बात करें तो यह आएगा क्लास आपका एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार, यह आएगा एक लाख, ये एक लाख बीस हजार है और ये है क्लास एक लाख। तो एक लाख में से चालीस जाएगा तो इसका बैलेंस बचेगा साठ हजार, और एक बीस में से चालीस जाएगा तो इसका बैलेंस बचेगा अस्सी हजार। यानी कि जो कनिका है वो छोड़कर चली गई और दिशा और कबीर का जो क्लोजिंग बैलेंस है वो आ गया। तो क्लास आप नोटिस करना कि कैपिटल अकाउंट में क्या-क्या लिखते हैं हम लोग। एक तो रिवैल्यूएशन, दूसरा गुडविल की एंट्री, तीसरा जो बांटने वाले आइटम बताए थे ना क्लास, सात आइटम जो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में बढ़ जाते हैं, यही तीन चीजें जो हैं क्लास वो आती है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं आएगा। और जो छोड़ के जा रहा है उसका बैलेंस हम लोग लोन लिखेंगे तब तक जब तक क्वेश्चन कुछ कहता नहीं है। और क्लियर है यहाँ तक? चलो ये तो क्लियर हो गए यहाँ तक। अब हम लोग क्या करते हैं, बैलेंस शीट बनाते हैं। यहाँ तक आप लोग लिख लो। बैलेंस शीट बनाने के लिए दो चीजों की जरूरत है। पहला रीवैल्यूएशन अकाउंट, उससे मुझे पता चलेगा क्या बढ़ा है क्या घटा है। तो एफ ए और स्टॉक दोनों ही बढ़ गया है, फिक्स असेट और स्टॉक दोनों बढ़ गया है। तो मैं बैलेंस शीट बना रहा हूं, सब लोग देखो।
सबसे पहले बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड लिखा है ट्रेड क्रेडिटर, आप लोग चेक करते रहना बुक में। प्लस क्या क्रेडिटर में कुछ इंक्रीज और डिक्रीज हुआ है? नहीं, क्रेडिटर सेम है तो हम क्रेडिटर को 53,000 सेम दिखा देंगे। एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड में कोई भी चेंज नहीं है, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड इसमें कोई भी चेंज नहीं है। एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड पहले भी सैंतालीस का था, अभी भी एम्प्लॉइज, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड जो है वो सैंतालीस का ही है, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। रही बात क्लास कैपिटल अकाउंट की, तो कनिका छोड़कर जा चुकी है, तो कैपिटल अकाउंट जो आएगा वो क्लास किसका आएगा? दिशा का और कबीर का। तो दिशा का जो ऊपर कैपिटल अकाउंट है वो अस्सी हजार है, कबीर का जो कैपिटल अकाउंट है वो साठ हजार है, तो ये क्लास आएगा एक लाख चालीस हजार। दिशा और कबीर का जो बैलेंस आएगा वो आएगा एक लाख चालीस हजार। और उसके बाद जो कनिका है वो छोड़ के चल जा चुकी है, तो उसका जो भी बैलेंस है वो हम लोन के नाम से दिखा देंगे। कनिका जो छोड़ के चली गई उसका जो भी बैलेंस होगा कनिका का हम लोन के नाम से दिखा देंगे। तो उसका जो लोन है वो कितने का है? तीन लाख, बस, और तो कुछ है ही नहीं। तो अगर क्लास मैं यहाँ पे ऐड करूं इन सब चीजों को, तो जो क्लास आंसर आ रहा है वो आ रहा है फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। अगर मैं इसको ऐड करता हूं तो आंसर आ रहा है फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। तो असेट साइड भी सेम ही आना चाहिए। बैंक बैलेंस क्लास पेमेंट तो किसी को कुछ हुई नहीं है। बैंक का बैलेंस पहले भी सिक्सटी था, अभी भी सिक्सटी है। डेटर्स क्लास कोई भी डेटर में प्रोविजन या बैड डेट जैसा कुछ भी नहीं मिला क्वेश्चन में, तो डेटर भी सेम लिखेंगे। नेक्स्ट है स्टॉक, तो जो स्टॉक है वो क्लास एक लाख का है और वो बीस हजार से बढ़ गया था, तो हम स्टॉक दिखा देंगे कितना, एक लाख बीस हजार। स्टॉक के बाद है फिक्स एसेट, फिक्स्ड एसेट वो दो चालीस का है, साठ हजार से बढ़ गया तो ये आएगा तीन लाख। और जो लॉस है वो क्लास ऑलरेडी बढ़ चुका है, तो ये टोटल जो है वो आ रहा है पाँच लाख चालीस हज़ार, यानी कि हमारा जो क्वेश्चन है वो पूरा सही है। तो एग्जामिनेशन में अगर आता है क्लास क्वेश्चन तो इस तरीके से बना के आओगे आप तो पूरे एट मार्क्स आपको मिलेंगे। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो अगर आपने नहीं लिखा तो, और कोई डाउट कोई दिक्कत परेशानी तो फटाफट क्लास आप लोग पूछ सकते हो, ठीक है बच्चों। ईपीएफ का जो मीनिंग है ना, ईपीएफ क्या होता है, एम्प्लॉयज का प्रोविडेंट फंड होता है। जितने भी एम्प्लॉयज होते हैं ना एम्प्लॉयज, उनकी तनख्वाह में से, सैलरी में से एक पैसा कटता है। जो एम्प्लॉय, मान लो आप, आपकी सैलरी पचास हजार है तो पचास हजार में से पाँच हजार हर महीने कटेगा और एम्प्लॉयर भी अपनी जेब से पाँच मिलाएगा, टोटल दस हजार रुपए आपके नाम का जमा हो जाएगा एक ईपीएफ अकाउंट के अंदर।
अब ये जो रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड अकाउंट है, ईपीएफ या आरपीएफ अकाउंट, जब जॉब छोड़ते हो ना आपको तो ये डबल अमाउंट आपको मिलता है। तो ये पार्टनर से बटेगा थोड़ी, ये तो लाइबिलिटी है। तो ये क्लास आपको हमेशा बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड मिलेगा। एम्प्लॉयज के लिए ये पैसा क्या है क्लास, लाइबिलिटी है, एम्प्लॉयज को लौटाना पड़ता है। क्लियर है क्लास यहाँ तक? सचिन, वो जो profit and loss balance sheet में है वो तो बटेगा, उसका ट्रीटमेंट अलग है, समझ रहे हो बात को? वो तो बटेगा ही बटेगा, वो तो बटने वाला आइटम है, वो बटेगा। गुडविल में तो सिर्फ हमने उसकी हेल्प ली है कैलकुलेशन करने में, और कुछ नहीं। क्लियर है क्लास? बैलेंस शीट में जो पी एंड एल है वो तो पार्टनर्स में डेबिट साइड बढ़ता है, वो तो बटेगा ही बटेगा, वो बटने वाला आइटम है। और लॉस में हमने डिडक्ट इसलिए किया क्योंकि एवरेज प्रॉफिट निकालने को बोला है, तो उसमें प्रॉफिट नहीं लॉस है। तीन साल का दिया हुआ है क्वेश्चन, शुरू से प्लीज पढ़ा करो तभी। बिल्कुल फर्म की लाइबिलिटी है, इसमें का ट्वेंटी नाइन में कराऊंगा, सुन लिया मैंने। क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट चलते हैं इसके बाद, ये क्वेश्चन मैंने करा दिया पूरा, देख लेना आप लोग। और लेट ज्वाइन करोगे तो कैसे काम चलेगा, खुद सोचो, इतने समझदार हो। अभी कोई बच्चा ज्वाइन करे बोले सर शुरू से करा दो, तो भैया इस तरीके से नहीं हो पाएगा काम। आप टाइम पे आके ज्वाइन किया करो तभी चीज़ें हो पाएंगी क्लियर। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन आ जाओ क्लास ट्वेंटी नाइन। अब सारी बात छोड़ के ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन अच्छे से समझ लो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सारे क्वेश्चन एक जैसे हैं, तो अगर आपने एक भी क्वेश्चन अच्छे से समझ लिया तो आगे के सारे क्वेश्चन बन जाएंगे आपसे। ट्वेंटी नाइन पे सब लोग आ जाओ, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मैं करा रहा हूँ ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन। मेरे साथ साथ पूरा का पूरा क्वेश्चन जो है ना आप रीड करो, तभी जाके क्लास बना पाओगे जब क्वेश्चन क्लास मेरे साथ रीड करोगे। तो कंप्लीट क्वेश्चन जो है आप रीड करो तभी क्लास हो पाएगा। क्लियर है यहाँ तक? अब इसमें लिखा हुआ है कि सी और डी दो पार्टनर हैं। क्लियर है यहाँ तक? सी और डी दो पार्टनर हैं, हु आर इक्वल पार्टनर्स, दो क्लास बराबर बराबर के पार्टनर्स हैं। Has a clause that any partner may retire from the firm the following terms by giving six month notice. कोई पार्टनर अगर छोड़ के जाना चाहता है तो वो जा सकता है, उसको छह महीने का नोटिस देना पड़ेगा। अगर कोई छोड़ के जाता है तो सिक्स मंथ नोटिस उसको देना पड़ेगा। क्लियर है यहाँ तक? जो पार्टनर रिटायर होगा उसको क्या-क्या मिलेगा क्लास? उसके कैपिटल अकाउंट का बैलेंस मिलेगा, करंट अकाउंट का बैलेंस मिलेगा, उसके हिस्से का प्रॉफिट मिलेगा जब तक वो रिटायर हुआ है। और वो कैसे निकालेंगे? Average profit of three preceding, class preceding मतलब पिछले साल, प्रीसीडिंग ईयर्स, यानी कि जो भी पार्टनर छोड़कर जा रहा है बिजनेस को, वो जिस दिन छोड़ के जा रहा है, मान लो यहाँ से नया साल शुरू हुआ और यहाँ वो छोड़ के जा रहा है यहाँ पे, तो यहाँ तक का प्रॉफिट हम निकाल के दे देंगे ऑन एन एवरेज बेसिस पे, पिछले तीन साल के बेसिस पे। Half of the amount of goodwill, क्योंकि सी और डी बराबर बराबर के पार्टनर है, आधा आधा गुडविल मिलेगा दोनों को। तो आधा जो गुडविल है वो कैसे कैलकुलेट करेंगे? One one by two class one one by two का मतलब थ्री बाई टू होता है, या फिर आप कह सकते हो one point five, one point five of the average profit of three preceding completed year. यानी कि जो गुडविल है वो भी हम एवरेज प्रॉफिट पे निकालेंगे, जो प्रॉफिट्स है इस साल का वो भी हम एवरेज प्रॉफिट के बेसिस पे निकाल लेंगे। सी ने नोटिस कब दिया? 31 मार्च को। रिटायर कब होगा? 30 सितंबर को। 38 सितंबर यानी कि 30 सितंबर को कोई पार्टनर छोड़ के जाएगा तो उसने कितने महीने काम किया बिजनेस में? पूरा अप्रैल काम किया, क्योंकि मार्च को तो प्रॉफिट का बंटवारा हो गया होगा, पिछला साल एंड हो गया होगा मार्च को, तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तो कितने महीने काम किया है क्लास बिजनेस में? 6 मंथ, यानी 6 महीने इन्होंने बिजनेस में जो है क्लास काम किया है 6 मंथ के लिए। ओके, आगे लिखा है कि balance of his capital account was 6000। Class partners के जो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस है वो 6000 है, करंट अकाउंट का जो डेबिट बैलेंस है वो 500 है, और प्रॉफिट जो दिया हुआ है पिछले 3 साल का इतना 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 आपको पिछले 3 साल का प्रॉफिट दिया हुआ है। आपने निकालना है क्लास कि सी को कितने रुपए देने हैं। Determine the amount due to C as per the partnership agreement. तो क्लास आपको बताना है कि सी को कितना पैसा देना है। तो बहुत ही आराम से हम क्वेश्चन बना लेंगे, पूरा क्वेश्चन को एक बार पढ़ना जरूरी था, तो मैंने पूरा क्वेश्चन आपको क्लास पढ़ा दिया है। तो अब हम इसको सॉल्व करने चलते हैं, तो आप लोग देख लो अच्छे से कैसे क्लास ये सारा का सारा जो है वो हम सॉल्व करेंगे। ओके, चलो आ जाओ जरा क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है class 29, question number 29। तो हम सबसे पहले काम करते हैं एवरेज प्रॉफिट निकाल लेते हैं, ठीक है, एवरेज प्रॉफिट्स वो निकाल लेते हैं। 3 साल का एवरेज है तो आपको एवरेज नीचे दिया हुआ था अट्ठाईस सौ, बाईस सौ, सोलह सौ, twenty eight hundred, twenty two hundred और सिक्सटीन हंड्रेड। तो ये एवरेज आ गया 3 साल का, 2800 और 2200 और 1600, 6600 डिवाइड बाई 3, 2200 आ गया टोटल। इंटू, इंटू कुछ नहीं करना क्लास, ये आ गया आपका एवरेज प्रॉफिट। तो जो गुडविल है, गुडविल वो कैसे निकालना है क्लास, साफ साफ लिखा था his half amount of goodwill is to be calculate 1.5 times, 2200 का 1.5 टाइम्स निकालेंगे तो ये पूरे फर्म की गुडविल है। और जो छोड़ के जा रहा है पार्टनर वो सी है, तो सी का जो शेयर निकालेंगे, सी शेयर ऑफ गुडविल, तो सी का जो हिस्सा है वो कितना है क्लास, हाफ, वन बाई टू, दोनों इक्वल पार्टनर है ना, तो वन बाई टू। तो अगर मैं इस क्लास को सॉल्व करूंगा तो गुडविल जो निकल के आ गया, जो उसे मिलेगा वो मिलेगा 1650 रुपए। जो गुडविल का पैसा मिलेगा सी को वो मिलेगा 1650।
अब सी का जो प्रॉफिट है वो कैसे देंगे, छह महीने काम किया है ना, तो वो लिखा हुआ क्लास एवरेज प्रॉफिट। तो एवरेज प्रॉफिट कितना है, बाईस सौ, उसका हिस्सा कितना है वन बाई टू, और कितने महीने काम किया उसने, देखो बाईस सौ प्रॉफिट है पूरे साल का, उसका हिस्सा आधा है जो कि ग्यारह सौ बनेगा, और छह महीने के लिए काम किया है मतलब उसका भी आधा मिलेगा पाँच सौ पचास। तो अगर मैं यहाँ पे छोटा सा सी का कैपिटल अकाउंट बना लूँ तो मैं ये बता दूंगा कि सी को कितने रुपए मिलेंगे। तो सबसे पहले सी को क्या मिलेगा, opening balance by balance BD. तो इस क्वेश्चन में चेक कर लो, दिया हुआ है साफ साफ, यहाँ आप चेक करो सी का कैपिटल अकाउंट का बैलेंस कितना है छह हजार, लेकिन करंट अकाउंट का डेबिट बैलेंस है पाँच सौ रुपये। ध्यान से समझना, सी का जो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस है छह हजार, लेकिन जो करंट अकाउंट का बैलेंस है ना टू बैलेंस बीडी, वो पाँच सौ रुपये है, यानी कि उसके करंट अकाउंट का जो बैलेंस है वो नेगेटिव है, वो पाँच सौ रुपये है करंट अकाउंट का बैलेंस। और जो उसको गुडविल मिलेगा, जो गुडविल मिलेगा, अब गुडविल की एंट्री क्या होगी इस क्वेश्चन में, रिमेनिंग टू रिटायरिंग। तो रिमेनिंग कौन है क्लास डी, रिटायरिंग कौन है क्लास सी। सी को गुडविल मिलेगा सोलह सौ पचास रुपए, जो देगा कौन, अकेले डी। तो डी टू सी, तो डी में टू सी, सी में by D's capital account, goodwill का सोलह सौ पचास रुपए। क्लास जो प्रॉफिट होता है उसको हम लिखते हैं पी एंड एल सस्पेंस के नाम से, क्योंकि ये प्रॉफिट एक्चुअल नहीं है ना क्लास, ये प्रॉफिट एक्चुअल नहीं है, ये अंदाजा लगाया हमने प्रॉफिट कि ऑन एन एवरेज अगर हर, हर साल हम इतना कमा रहे हैं तो इस साल कितना कमाएंगे, तो वो आएगा पी एंड एल सस्पेंस के नाम से। तो ओपनिंग बैलेंस है, गुडविल है, पी एंड एल सस्पेंस है, इसके अलावा क्लास इस क्वेश्चन में और कुछ दिया नहीं है, तो टोटल करके क्लास हम लोग क्या कर सकते हैं, आंसर को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये आ गया आठ हज़ार दो सौ रुपये, eight thousand two hundred totalling करके एट थाउजेंड टू हंड्रेड, आठ हज़ार दो सौ में से हम माइनस कर देंगे पाँच सौ, तो हमारा आंसर आ जाएगा सेवेंटी सेवन हंड्रेड। ये जो अमाउंट है क्लास वो सी के लोन अकाउंट में चला जाएगा, तो जो भी बैलेंस है वो सी के लोन अकाउंट के अंदर चला जाएगा। आगे बात समझ, जो भी बैलेंस है वो सी के लोन में चला जाएगा, यानी कि सी का जो लोन है वो इतना बनेगा ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन। इसमें दो ही पॉइंट था क्लास ट्वेंटी नाइन में, एक था गुडविल का और दूसरा था क्लास प्रॉफिट का। तो गुडविल और प्रॉफिट आपको कैलकुलेट करना था, आपने निकाल लिया। और प्रॉफिट जो देंगे हम उसे छः महीने का देंगे, क्योंकि छः महीने ही वो बिजनेस में काम किया है, तो जितने महीने जो काम करता है हम उसे प्रॉफिट उतने महीने का ही देते हैं, उसको प्रॉफिट हम ज़्यादा कम नहीं देंगे। क्लियर है क्लास यहाँ तक? तो ये सारी चीज़ें आपने करनी है।
चलो 29 क्वेश्चन भी क्लास हो गया यहाँ तक। अब हम आते हैं एक और क्वेश्चन के ऊपर। ये 29 क्वेश्चन हमारा डन हो गया। गुडविल, गुडविल बता तो दिया क्लास आपको। गुडविल के लिए क्या लिखा हुआ है एक बार पॉइंट पढ़ के देखो, आपको समझ आ जाएगा क्या लिखा है। Half of the amount of goodwill, half of the amount of goodwill of the firm is calculated 1.5। Class ये 1.5 है, आपने बचपन में पढ़ा होगा, इसको सॉल्व करना, ठीक है। टू वन जा टू प्लस टू वन जा two plus one three by two, यानी कि 1.5 times of the average profit of 3 completed years. तो 3 साल का मैंने देखो एवरेज निकाल लिया ऊपर और इंटू कर दिया 1.5, तो ये पूरे फर्म की गुडविल हो गई। और आपको सी का हिस्सा निकालना है तो सी का शेयर 1/2 है, तो ये आ जाएगा 1650, सिंपल। ओके, क्लियर है ना क्लास गुडविल का? आप गुडविल का पूछ रहे हो, ये चीज क्लियर हो गई गुडविल की। चलो ये क्वेश्चन क्लास हो गया 29 का। अब आते हैं क्लास नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 29 क्वेश्चन हमने निपटा लिया है और उसके बाद हमारा 31 क्वेश्चन जो है कनिका, दिशा और कबीर, 31 क्वेश्चन ये भी हम लोगों का हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्लास, और वो है क्वेश्चन नंबर 32। 32 चलो क्लास क्वेश्चन शुरू करो। 32 क्वेश्चन आप अपने आप कर सकते हो, स्टार्ट करो। 32 क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में हम लोग अकाउंट भी बनाएँगे, जर्नल एंट्री भी पास करेंगे। 32 क्वेश्चन के अंदर हम लोग अकाउंट भी बनाएँगे और जर्नल एंट्री भी पास करेंगे। तो चेक करो class 32 question. N S G were partner in a firm sharing profit and losses in ratio 235। तो एन एस जी पार्टनर है और इनकी जो रेशियो है वो है two by ten, three by ten और फाइव बाई टेन। और थर्टी फर्स्ट मार्च 2016 को उनकी बैलेंस शीट ये आपको दे रखी है। और नीचे लिखा हुआ है कि जी जो है वो रिटायर हो गया है, डेटर जो है वो छह हजार रुपए के बैड डेट हो गए और बाकी जो बचा हुआ है उस पर 5% का प्रोविजन मेंटेन होगा। Patent completely written off from the books, जो पेटेंट आपको दे रखा है, जो डेटर वाला पॉइंट है ना क्लास, बहुत इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन में, तो मैं समझाऊँगा अभी आपको। लेकिन उससे पहले जो पेटेंट्स हैं 90,000 के, वो पूरा खत्म कर दो, यानी पूरा रिवैल्यूएशन में डेबिट हो जाएगा। स्टॉक, मशीन और बिल्डिंग घट गया है क्लास 5% से, यानी कि ये नुकसान हो गया, तीनों घाटा है। अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी ये भी घाटा है। एन और एस का न्यू रेशियो दे रखा है। तो बच्चों जब भी आपको नई रेशियो दे रखी होगी, तो नई रेशियो अगर आपको कभी भी क्लास दे रखी है तो आपको उस सिचुएशन में गेनिंग रेशियो निकालना जरूरी है बाय यूजिंग फॉर्मूला। और जो फॉर्मूला है वो क्या होता है class, new ratio minus old ratio.
Goodwill of the firm on G retirement ninety thousand. जो पूरे फर्म की गुडविल है, जब पार्टनर रिटायर हो रहा है ना जी, तो उस टाइम जो पूरे फर्म की गुडविल है वो कितनी दे रखी है क्लास आपका, वो दे रखा है नाइन्टी थाउजेंड। क्लियर है? पूरे फर्म की जो गुडविल है वो नाइन्टी थाउजेंड। आपको एंट्री पास करनी है क्लास, तो हम इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व करेंगे। आपकी नॉलेज के लिए मैं इसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाऊंगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाऊंगा, और फिर उसी को देख के उसी की हेल्प से हम क्या करेंगे, जब अपनी जनरल एंट्री जो है वो पास कर लेंगे। ओके, तो चलो थर्टी टू क्वेश्चन करते हैं पूरा सॉल्व। ये सारा पहले हम मिटा देते हैं यहाँ पे ताकि थर्टी टू क्वेश्चन के लिए स्पेस बन जाए। चलो आ जाओ क्लास क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे। अच्छे से क्लास समझना, क्वेश्चन का पैटर्न हर जगह सेम रहेगा जैसे पहले अब तक बनाए क्वेश्चन, सेम सेम ऐसे। अब बस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है। मैं अगली क्लास में भी क्लास कुछ क्वेश्चंस की और प्रैक्टिस कराऊंगा और प्रैक्टिस करके हम लोग जो है पूरा का पूरा retirement चैप्टर जो है वो फिनिश कर देंगे। कुछ और क्वेश्चन हैं अच्छे अच्छे, उनको भी हम अगली क्लास में देख लेंगे थर्सडे क्लास में, और उसको देखकर हम पूरा का पूरा अपना टॉपिक जो है वो फिनिश कर देंगे और हमारा retirement पूरा खत्म हो जाएगा। फिर डेथ जो है वो एक ही क्लास में फिनिश कर देंगे, डेथ मुश्किल नहीं होगा। retirement अच्छे से आ गया फिर डेथ में कोई मुश्किल नहीं है, वो एक क्लास में हो जाएगा। तो पार्टनर कौन कौन है क्लास? एन एस जी, तीन पार्टनर्स हैं और इनकी रेशियो है class two plus three five plus five ten, two by ten, three by ten और five by ten. Two by ten, three by ten, five by ten. G जो है वो रिटायर हो गया। जी के जाने के बाद एन और एस की जो न्यू रेशियो है वो है class two ratio three, two by five, three by five. तो हम इस सिचुएशन में निकालेंगे गेनिंग रेशियो। गेनिंग रेशियो का जो फॉर्मूला है वो है new ratio minus old ratio. Gaining ratio का जो फॉर्मूला है वो है new ratio minus old ratio. तो एन का जो न्यू रेशियो है वो है two by five, old ratio है टू बाई टेन। एस का जो न्यू रेशियो है वो है थ्री बाई फाइव और ओल्ड रेशियो है वो है थ्री बाई टेन। एलसीएम आएगा टेन, फाइव टू जा ten, four minus two, two by ten. LCM आएगा ten, six minus three, three by ten. तो गेनिंग रेशियो भी कोइंसिडेंस ऐसा हो गया कि न्यू रेशियो जैसा ही आ गया। तो जो गेनिंग रेशियो है वो क्लास सेम टू सेम नई रेशियो जैसा आपको देखने को मिला। पर इसका ये मतलब मत निकाल लेना कि नई रेशियो ही गेनिंग रेशियो होती है, वो सिंपल केस में होता था। लेकिन अगर आपको किसी क्वेश्चन में न्यू रेशियो दे रखा है तो उस सिचुएशन में अगर आपको न्यू रेशियो दे रखी है तो गेनिंग रेशियो जो आप निकालोगे वो फॉर्मूले को यूज करके ही निकालोगे। समझ रहे हो बात को? फॉर्मूले को यूज करके ही आपने निकालना है।
चलो अब आगे बढ़ते हैं, जैसा कि हम हर क्वेश्चन में करते चले आ रहे हैं, इसमें भी करेंगे वैसे ही। पहले रीवैल्यूएशन अकाउंट बना लेते हैं, कैपिटल अकाउंट, बैलेंस शीट सब बना लेते हैं। बैलेंस शीट की तो क्लास जरूरत है नहीं, क्योंकि जर्नल एंट्रीज के लिए मुझे सिर्फ रीवैल्यूएशन और कैपिटल अकाउंट की जरूरत है, बैलेंस शीट की जरूरत नहीं है। और क्वेश्चन में मांगा जर्नल एंट्री है तो डोंट वरी, एग्जामिनेशन में मैं आपको कैसे लिखना जर्नल एंट्री वही समझाऊँगा, लेकिन आपकी प्रैक्टिस के लिए हम कैपिटल अकाउंट भी सीखेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली एग्जामिनेशन में कुछ भी आ सकता है, जनरल एंट्री भी आ सकता है और अकाउंट बनाने के लिए भी आ सकता है। तो हम तीनों में स्ट्रांग रहेंगे तभी एग्जामिनेशन को टैकल कर पाएँगे। तो पार्टनर कौन कौन है, एन एस जी, जो छोड़ के जाता है उसका बैलेंस जो है हम लोन अकाउंट में डाल देते हैं। क्लियर है? चलो अब मैंने कहा था क्लास आपको हर क्वेश्चन में गुडविल का ट्रीटमेंट करना ही करना है। तो जो पूरे फर्म की गुडविल है वो इस क्वेश्चन में नाइन्टी थाउजेंड दे रखी है। पूरे फर्म की जो गुडविल है वो आपको नाइन्टी थाउजेंड इस क्वेश्चन में दिया हुआ है। पूरे फर्म की जो गुडविल है वो कितनी दी है क्लास, नाइन्टी थाउजेंड। तो जो छोड़ के जा रहा है वो जी है, तो जो जी का शेयर है वो क्वेश्चन में कितना दिया हुआ चेक करो। जो जी का शेयर है वो फाइव बाई टेन है। बच्चों फाइव बाई टेन का मतलब आधा होता है, आधा है ना, दस में से पाँच तो आधा ही है, तो यानी कि फोर्टी फाइव थाउजेंड है जी का शेयर। जो जी का शेयर है क्लास वो कितना है, फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो जो एंट्री हम पास करेंगे वो पास करेंगे रिमेनिंग टू रिटायरिंग। तो रिमेनिंग कौन है इसमें class, N capital account debit, S capital account debit, to जो रिटायरिंग है वो है G's capital account. N capital account debit, S capital account debit to G's capital account ये आएगा। तो जो जी को मिलेगा गुडविल वो मिलेगा पैंतालीस हजार रुपए, ये जनरल एंट्री में भी हम पास करेंगे सेम यही एंट्री। और जो गेनिंग रेशियो है वो two by five three by five है, तो पैंतालीस को पाँच से डिवाइड देंगे आएगा नाइन, तो नाइन टू जा एटीन और नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। तो ये एंट्री क्लास होगी गुडविल की, जो आपने हर क्वेश्चन में शुरू में वर्किंग नोट में आप कर ही लेते हो। तो इसकी जो लेजर पोस्टिंग होगी वो होगी N debit S debit to G. तो एन में और एस में आएगा टू जी, एन में और एस में क्या लिखोगे क्लास, टू जी, और वो है क्लास कितना कितना अमाउंट है, एटीन और ट्वेंटी सेवन, एटीन थाउजेंड और ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। एन में और एस में टू जी, जी में आएगा बाई एन बाई एस, तो ये आएगा एटीन थाउजेंड और ये आएगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, ठीक है। एन में और एस में टू जी, जी में आएगा बाई एन और बाई एस, एटीन थाउजेंड और ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, ओके, ये हो गया। इसके अलावा अब जो डेटर वाला पॉइंट है बच्चों, वो जरा ध्यान से समझना, ये लिखा क्या है आप चेक कर लो, डेटर के लिए क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे क्लास में करा रहा हूं, देखो लिखा हुआ है क्लास की छह हजार रुपए जो है वो राइट ऑफ हो गए एज बैड डेट, छह हजार रुपए डूब गए। छह हजार रुपए क्या है क्लास, बैड डेट है। तो आपके पास डेटर है कितने के, एक लाख पैंतीस हजार। तो जब भी कोई कंपैरिजन करोगे वो अंदर वाले डेटर से करोगे आप, कभी बाहर वाले डेटर से आप नहीं करोगे। छह हजार रुपए डूब गए तो वन थर्टी फाइव में से छह हजार डूब गए तो बचे कितने, वन लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। तो उस one lakh twenty nine thousand पे पांच परसेंट का बनेगा प्रोविजन। तो one lakh twenty nine thousand का जो पांच परसेंट बनता है वो बनेगा सिक्स फोर फाइव जीरो। तो वो माइनस करने के बाद जो डेटर आएगा, मैं अपनी बैलेंस शीट में जो डेटर दिखाऊंगा वो दिखाऊंगा एक लाख बाईस हजार पांच सौ, one double two five five zero, पांच सौ पचास सॉरी। तो मुझे नुकसान कितने का हुआ, समझना बात को, छह हजार ये, छह चार सौ पचास ये, तो छह हजार प्लस छह चार सौ पचास मुझे नुकसान हुआ टोटल बारह हजार चार सौ पचास का, यानी कि बारह हजार चार सौ पचास रुपए का मुझे टोटल नुकसान हुआ डेटर के डूबने से। बारह हजार चार सौ पचास, छह हजार का तो पूरी तरीके से डूब गया और छह हजार चार सौ पचास के लिए मुझे अभी डाउट है कि वो डूब सकता है। लेकिन मैं प्रोविजन पहले कितना बना चुका हूं, पंद्रह हजार। ध्यान समझना, डूबा जो डेटर वो कितने डूबे क्लास, बारह हजार चार सौ पचास के, लेकिन मैंने जो प्रोविजन बना दिया था पहले वो बना दिया था क्लास कितने का, पंद्रह हजार का। तो मैंने प्रोविजन जो बना दिया क्लास वो गलती से ज्यादा बना दिया। कितने का ज्यादा बना दिया, बनाना चाहिए था बारह हजार चार सौ पचास का और बनाया कितना, पंद्रह हजार। तो पच्चीस सौ पचास का प्रोविजन जो है वो मैंने ज्यादा बना दिया। तो हम प्रोविजन जब भी बनाते हैं तो डेबिट साइड, और ज्यादा हो गया तो रिवर्स करते हैं तो वो क्रेडिट साइड आएगा पच्चीस पचास का, तो रिवैल्यूएशन में आएगा पच्चीस पचास by provision for doubtful debt. तो जो प्रोविजन आपने ज्यादा बनाया था पहले, हम उस प्रोविजन को खत्म कर देंगे, तो आएगा यहाँ पे प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट पच्चीस सौ पचास। आगे बात समझ, पेटेंट कंप्लीटली रिटर्न ऑफ हो गया तो ये घाटा है, नुकसान है। टू पेटेंट्स, जो पेटेंट्स थे क्लास बुक में वो नब्बे हजार के थे, वो पूरी तरीके से राइट ऑफ हो गया, तो ये नब्बे हजार रुपए का पूरी तरीके से हमको नुकसान हो गया। स्टॉक, मशीन, बिल्डिंग तीनों डेप्रिशिएट हो गया, लिख लो स्टॉक, To stock, to machinery, to building, तीनों जो है वो डेप्रिशिएट हो गया पाँच परसेंट से, ठीक है। स्टॉक, मशीन और बिल्डिंग तीनों पाँच परसेंट से डेप्रिशिएट हो गया। तो स्टॉक जो है आपको बुक में दिया हुआ है वो दिया है क्लास वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का, तो पाँच परसेंट जो बनेगा वो बनेगा सेवेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। स्टॉक के बाद है मशीन, मशीन दिया है फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का, तो उसका जो पाँच परसेंट निकलेगा वो बनेगा बाईस हजार पाँच सौ। जो बिल्डिंग है वो तीन लाख है, तीन लाख का पाँच परसेंट बनता है पंद्रह हजार, okay. Unrecorded creditor to unrecorded creditor, ये भी घाटा है, नुकसान है, डेबिट आएगा। अनरिकॉर्डेड क्रेडिटर्स, तो क्रेडिटर्स जो है यहाँ पे क्रेडिटर्स वो आपको थर्टी थाउजेंड का अनरिकॉर्डेड क्रेडिटर्स है, थर्टी थाउजेंड का अनरिकॉर्डेड क्रेडिटर्स जो आपने रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड लिखना है, अनरिकॉर्डेड क्रेडिटर्स थर्टी थाउजेंड। बाकी सारे पॉइंट्स तो क्लास हो ही गए, तो सारा कुछ कंप्लीट है। आप चेक करो क्लास की बैलेंस शीट में कुछ बांटने के लिए पड़ा हुआ है क्या जो पार्टनर्स में बढ़ जाए बैलेंस शीट में, चेक करना। ये रही क्लास बैलेंस शीट, तो मुझे इसमें बांटने वाला दो आइटम दिख रहा है। क्या क्या दिख रहा है क्लास? एक है जनरल रिजर्व और दूसरा है पी एन एल अकाउंट। तो जी आर बटेगा क्रेडिट साइड और पी एन एल बटेगा डेबिट साइड। बटने वाले सात आइटम है, मैं बता चुका हूँ पहले आपको। तो जनरल रिजर्व नाइन्टी थाउजेंड का है, उसे आपने बांट देना है ओल्ड रेशियो में credit side. P and L seventy five thousand है, इसको बांट देना है क्लास डेबिट साइड, ओके। तो बांट देते हैं। जनरल रिजर्व, पहले ओपनिंग बैलेंस लिख लो, बाई बैलेंस बी डी जो ओपनिंग बैलेंस है, एन का है two lakh twenty five thousand N का, एस का है three lakh seventy five thousand S का है, और जी का जो है क्लास वो है four lakh fifty thousand. N का है दो लाख पच्चीस हज़ार, एस का है क्लास तीन लाख पचहत्तर हज़ार और जी का जो बैलेंस है क्लास वो है चार लाख पचास हज़ार, ओके। ये तीनों हो गया। इसके, इसके, इससे पहले क्लास हम क्या करेंगे, बांटने वाला आइटम बांट देते हैं by general reserve, by general reserve. तो जो जनरल रिजर्व है वो आपको दे रखा है क्लास नाइन्टी थाउजेंड का, जो जनरल रिजर्व है वो नाइन्टी थाउजेंड का है, रेशियो है two three five, five three eight two ten. तो जनरल रिजर्व जो आपको दे रखा है नाइन्टी थाउजेंड का, उसको डिवाइड देना है टेन से, आएगा nine thousand, nine thousand into two eighteen thousand, nine thousand into three twenty seven thousand, और ये आएगा nine into five forty five thousand. और जो पी एंड एल है ना वो इधर बढ़ जाएगा टू पी एंड एल। जो पी एंड एल आपको दे रखा है वो देखा सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो टेन से डिवाइड दोगे तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड आएगा, seventy five hundred into two fifteen thousand, seventy five hundred into three, seventy five hundred into three ये आएगा बाईस पाँच सौ, Seventy five hundred into five, तो ये क्लास आएगा सैंतीस पाँच सौ। ओके, ये सारी चीज़ें। अब रीवैल्यूएशन की टोटलिंग कर लो। हम तीनों अकाउंट बना, हम अकाउंट खत्म करेंगे ना, तब जाके हम लोग क्या करेंगे, एंट्रीज भी पास कर लेंगे। तो इस क्वेश्चन में ऑब्वियस है लॉस है ninety thousand plus seventy five hundred. भाई घर पे इन क्वेश्चनों को रिपीट करना बहुत ज़रूरी है। कैलकुलेशन अगर आप स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो तो घर पे रिपीट करना, यहाँ पे मेरी हेल्प से बना रहे हो आप, घर पे रिपीट करोगे ना तो अच्छे से आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। Minus two double five zero, तो one six two four five zero, one six two four five zero ये क्लास आएगा आंसर इसका one six two four five zero, one six two four five zero आ गया, one six two four five zero, one lakh sixty two thousand four hundred fifty आएगा by revaluation loss transfer to capital account of N S और जी। तो इसको भी टेन से डिवाइड दे दो, वन सिक्स टू फोर फाइव, तो वन सिक्स टू फोर फाइव को टू से मल्टीप्लाई करो, थ्री टू फोर नाइन जीरो, और वन सिक्स टू फोर फाइव को मल्टीप्लाई कर दो थ्री से, फोर एट सेवन थ्री फाइव। सोचो एग्जामिनेशन का क्वेश्चन थोड़ा सा टफ देखो दिया हुआ है, फिर इंटू फाइव से कर दो eight one double two five, फिर ये लॉस यहाँ ट्रांसफर कर दो टू रिवैल्यूएशन लॉस। कितना लॉस है, three two four nine zero, four eight seven three five, eight one double two five, eight one double two five. तो ये हो गया पूरा का पूरा क्लास इसमें कैपिटल अकाउंट, और तो कुछ है नहीं, हमने पार्टनर आइटम भी कर दिया, रीवैल्यूएशन का जो गेन लॉस है वो भी हमने लिख लिया, गुडविल की एंट्री पास कर दी और ओपनिंग लिख दिया। अब हम टोटल कर लेते हैं और आंसर निकाल लेते हैं। जो पार्टनर छोड़ के जा रहा है, जी जो है वो छोड़ के जा रहा है, उसका लोन आएगा चार लाख पचास हजार प्लस अट्ठारह हजार प्लस सत्ताईस हजार प्लस पैंतालीस हजार, ये क्लास आएगा पाँच लाख चालीस हजार रुपये, पाँच लाख चालीस हजार रुपये। अब पाँच लाख चालीस हजार में से घटा देंगे eight one double two five minus thirty seven thousand five hundred, तो ये आएगा क्लास आंसर यहाँ पे four two one two seven five, four two one two seven five, four two one two seven five. ये जो बैलेंस है ये आएगा टू जी लोन के नाम से, और बाकी जो दो पार्टनर है उनका बैलेंस आएगा टू बैलेंस सीडी के नाम। तो अगर अकाउंट बनाने के लिए आता तो आप इस तरीके से अकाउंट बना सकते थे।
ये आ गया two lakh forty three thousand, two lakh forty three thousand minus करेंगे पंद्रह हज़ार, माइनस करेंगे अट्ठारह हज़ार, माइनस करेंगे three two four nine zero, three two four nine zero. तो क्लास ये आंसर आ गया one double seven five one zero. और ये है class three lakh seventy five thousand plus ये करेंगे ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, ये आपका आएगा four lakh two thousand, four lakh two thousand minus कर देंगे इसमें से बाईस हज़ार पाँच सौ, माइनस करेंगे सत्ताईस हज़ार, माइनस करेंगे four eight seven three five. Class एक second, four zero two triple zero है, माइनस करेंगे बाईस हज़ार पाँच सौ और ट्वेंटी सेवन थाउजेंड और four eight seven three five. तो ये आपका क्लास आएगा three zero three seven six five, three zero three seven six five. Okay, तो ये हो गया आपका कैपिटल अकाउंट और रिवैल्यूएशन। अब जरा इसकी जर्नल एंट्री हम लोग चेक कर लेते हैं। इसकी जर्नल एंट्री जो है वो आप किस तरीके से एंट्रीज जो है वो कैसे आप पास करोगे वो चेक कर लेते हैं। क्लियर है यहाँ तक? तो मैंने आप लोगों से कहा था कि रीवैल्यूएशन अकाउंट जब भी क्लास आप बनाते हो, रीवैल्यूएशन अकाउंट अगर आप जब भी बनाओगे तो रीवैल्यूएशन की तीन एंट्रीज पास होती हैं, एक डेबिट साइड की, एक क्रेडिट साइड की और एक गेन और लॉस की। यही तीन एंट्री आपने रीवैल्यूएशन की पास करनी है। क्लियर है यहाँ तक? तो सबसे पहली जो एंट्री हम पास करेंगे, तो हम ये फॉर्मेट यहाँ बना लेते हैं जर्नल का, ठीक है, debit credit journal in the books of, और ये आएगा पर्टिकुलर, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले डेबिट साइड की सारी चीजों की एंट्री, लाइक आप एंट्री कैसे करोगे, revaluation to patent, to stock, to machine, to building, to unrecorded creditors, pass करो। Revaluation account debit, revaluation account debit one six five triple zero to patent stock machine building unrecorded creditors, to patents, to stock, ठीक है, to machinery, to machinery, to patent stock machine building और अनरिकॉर्डेड क्रेडिटर्स, टू बिल्डिंग और टू अनरिकॉर्डेड क्रेडिटर्स। तो ये सारी चीजें 90, 70, 500, 22,500, 15,000, 30,000, तो ये लिख लेते हैं हम लोग 90,000, 7500, 22,500, 15,000 और 30,000। क्लियर है यहाँ तक? अब इसकी एंट्री क्या करेंगे? Provision for doubtful debt account debit, provision for doubtful debt account debit to revaluation, to revaluation account two double five zero, two double five zero, ये प्रोविजन की एंट्री। और लास्ट में जो गेन और लॉस है आप उसकी भी एंट्री पास करोगे। तो ये लॉस है तो लॉस की एंट्री होगी N capital account debit, S capital account debit. देखो बाई साइड की चीजें ना पहले लिखी जाती हैं, जैसे आपने प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट लिखा वो पहले लिखेंगे। तो N debit, S debit, G debit, N कितने से है 32490, एस कितने से है 48735, जी कितने से है 81225, to revaluation, to revaluation account, N S G to revaluation, N S G to revaluation. तो आप इसे ऐड करके लॉस है 162450, 162450, ये हो गया आपका लॉस। ये तीन एंट्री आपने हमेशा रिवैल्यूएशन की करनी है। इसके बाद गुडविल की एंट्री आपने ऊपर करी रखी है एन एस टू जी, इसको यहाँ पे सेम लिख देंगे N S to G, N capital account, S capital account 18 और 27, to G's capital account being adjustment made for goodwill, ये आया कितना 45,000। इसके अलावा आप चेक करो कैपिटल अकाउंट में क्या क्या एंट्री होंगी। जो चीजें बटी है like general reserve, P and L, इसकी एंट्री पास होगी और लास्ट में जो बैलेंस लोन में गया है उसकी एंट्री पास होगी। जो एंट्री होती है एक तो रिवैल्यूएशन की एंट्री, दूसरी गुडविल की, तीसरी डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम की। तो रिवैल्यूएशन कर लिया, गुडविल कर लिया, ये बांटने वाले क्लास में दो आइटम है उसकी एंट्री पास कर देंगे। और जो लास्ट में जो गे, जो मतलब कि छोड़ के जा रहा है, जी छोड़ के जा रहा है, तो उसका जितना भी बैलेंस है वो सारा का सारा हम उसके लोन में ट्रांसफर कर देंगे। ओके, तो एंट्री पास करेंगे general reserve account debit to N S G, ठीक है, एंट्री पास करो general reserve account debit, General reserves account debit to N to S to G. तो जो जनरल रिजर्व इस क्वेश्चन में दिया हुआ है, जनरल रिजर्व वो दिया है नाइन्टी थाउजेंड का। एन एस जी में आपने जो बांटा तो वह अट्ठारह सत्ताईस, एटीन थाउजेंड, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड और फोर्टी फाइव थाउजेंड। एक क्लास बैलेंस शीट में लॉस भी था, वो भी आपने राइट ऑफ किया, तो उसकी एंट्री होती है N S G to P and L, क्योंकि वो डेबिट साइड बटाए ना, N S G to P and L, N S G to P and L. कितना लॉस है क्लास यहाँ पे? लॉस है सेवेंटी फाइव थाउजेंड का। और आप चेक करो कैपिटल अकाउंट में ये रहा कितना बांटा है, पंद्रह, बाईस पाँच सौ और सैंतीस पाँच सौ, पंद्रह हजार, बाईस पाँच सौ और thirty seven thousand five hundred. तो इस तरीके से पूरा का पूरा जो लॉस है वो कैपिटल अकाउंट में हमने क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। क्लियर है यहाँ तक? इसके अलावा जो छोड़ के जा रहा है उसका लोन है, तो आप लिखोगे जीज कैपिटल अकाउंट डेबिट, मैं दिखाऊंगा कैसे एंट्री हुई है, टू जीज लोन अकाउंट। तो जी का जो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस है वो उसके लोन अकाउंट में हमने ट्रांसफर कर दिया। तो जो बैलेंस आ रहा था क्लास जी का कैपिटल अकाउंट का बैलेंस वो था four two one two seven five, four lakh twenty one thousand two hundred seventy five. Clear है यहाँ तक? तो ये सारी की सारी जनरल एंट्रीज हैं और ये है class complete question single page पे, thirty two question, full fledge question, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन था, काफ़ी टाइम भी लगा, लेकिन ये क्वेश्चन हमारा यहाँ पे फिनिश हो गया। क्लियर है यहाँ तक? तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट में अगर मैं आपको बताऊं तो आप चाहो तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट की ना, देखो पंद्रह सौ रुपये तुमने प्रोविजन पहले बना रखा था, ठीक है, सॉरी कितना पंद्रह हजार का बना था शायद, पंद्रह हजार का प्रोविजन तुमने पहले बना रखा था, लेकिन जो बनना चाहिए प्रोविजन, देखो डेटर कितने के हैं, एक लाख पैंतीस हजार के। क्वेश्चन कह रहा है कि छह हजार रुपये डूब गए, तो वन ट्वेंटी नाइन के डेटर बचे और one lakh twenty nine thousand जो है उसका पाँच परसेंट अगर आप निकालते हो प्रोविजन तो ये आएगा सिक्स फोर फाइव जीरो। तो जो बैलेंस शीट हमारी बनेगी उसमें तो क्लास ये आएगा one double two five five zero, लेकिन जो नुकसान हुआ टोटल वो हुआ बारह हजार चार सौ पचास का। आपने नुकसान बुक कर रखा है पंद्रह हजार का, तो प्रोविजन आपने ज़्यादा बना रखा है, तो प्रोविजन कितने का ज़्यादा बना रखा है वो आप कैलकुलेट करोगे तो बनेगा क्लास पच्चीस पचास का। तो वो आपने रीवैल्यूएशन के क्रेडिट साइड प्रोविजन बनता है तो डेबिट, खत्म होता है तो क्रेडिट।
ये हमारा कंप्लीट हो गया। अगर आप चाहो तो क्लास एंट्री जो प्रोविजन की है उसकी आप अलग से एंट्री पास कर सकते हो, कुछ ऐसे provision for doubtful debt account debit to bad debts, तो जो डूब गए छः हज़ार रुपये आप उसकी एंट्री ये पास कर लो, ठीक है। Provision for doubtful debt account debit to bad debts, और उसके बाद क्लास एंट्री होगी provision for doubtful debt account debit to revaluation account. तो रीवैल्यूएशन में कितना चला है class, two double five zero, two double five zero. तो आप चाहो तो इससे अलग अलग एंट्री पास कर सकते हो और डेटर को राइट ऑफ कर सकते हो। तो डेटर को आप क्लास उसको क्रेडिट कर सकते हो डेटर को, लेकिन मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि भले किसी किताब में इस तरह से एंट्री अलग अलग दे रखी हो, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप यही जो एंट्री मैंने कराई है यही एंट्री पास करो, परफेक्ट है, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। अमाउंट बस पच्चीस पचास का होना चाहिए, अमाउंट जो है वो आपका पूरा का पूरा पच्चीस पचास का होना चाहिए। और ये हमारा पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। तो आप लोगों को बता दूं जितने भी क्वेश्चंस हैं हमारे पास, हम लोगों को किसी भी कीमत में थर्टी नाइन तक सारे क्वेश्चन कंप्लीट करने, ध्यान समझना। तो अगली क्लास में मैं थर्टी नाइन तक सारे क्वेश्चन कंप्लीट करा दूंगा, तो आप लोग घर पे ट्राई जरूर करना क्लास, ठीक है। आप लोग क्वेश्चनों को ट्राई जरूर करना। आप लोग क्वेश्चन थर्टी सेवन आपका होमवर्क है, थर्टी सेवन आपका होमवर्क है, और थर्टी फाइव जो है वो भी आपका होमवर्क है, थर्टी फाइव भी आपका होमवर्क है। इसके अलावा class thirty three, thirty four, thirty three and thirty four ये आपका होमवर्क है। ये आपका होमवर्क करना। हमारा टारगेट बस ये है, अगली क्लास में retirement हम पूरा खत्म करेंगे ट्वेंटी नाइन से लेके थर्टी नाइन तक। ये ग्यारह क्वेश्चन कर लो, आठ नंबर पक्के हैं आपके। ये ग्यारह क्वेश्चन कर लो आप, आठ नंबर पक्के हैं। उम्मीद है आप अगली क्लास में क्वेश्चन जरूर बना के आओगे और अगली क्लास में हम retirement को फिनिश करेंगे और जो भी आपके डाउट है, जो भी दिक्कत परेशानी है, वो नेक्स्ट क्लास में हम लोग ले लेंगे, ठीक है।